Good evening बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके प्रिय चैनल newlight PRAYAAS पर। बच्चों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि आज आपका all India NEET test number 14 हुआ था। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। एज ऑलवेज chemistry का पेपर डिस्कशन लेकर मैं आपके सामने हूं। हम लोग देखेंगे और बहुत सारी बातें सीखेंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं सिंह सर की मुहिम कि अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का अधिकार भी सबको, इसके तहत आप जानते हैं पूरे यूट्यूब में रेगुलर क्लासेस हो रही हैं और टेस्ट से पहले रैपिड फायर हो रहा है, डिस्कशन हो रहा है, 10 का दम हो रहा है, उसके बाद जूम मीटिंग भी हो रही है। तो इसी मुहिम को आगे बढ़ाते हैं और पेपर डिस्कस करेंगे। फर्स्ट 25 क्वेश्चंस मैं डिस्कस करूंगा और जो नेक्स्ट 25 क्वेश्चंस होंगे वो रिस्पेक्टेड रवि सर डिस्कस करेंगे। तो आप सब लोग जो हैं वो जुड़े रहिएगा के सीरियस। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। एक बार लाइक कर दीजिए जिन बच्चों ने लाइक नहीं करा है, आ जाइए। तो फिर हम लोग जो है वो शुरू करते हैं डिस्कशन को क्वेश्चन नंबर 51 से और देखते हैं। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 51 देखिए क्या कह रहा है। AlCl3 is an electron deficient. AlCl3 is an electron deficient compound while AlF3 not. AlF3 नहीं है। देखिए इसका जो बेसिक रीजन है, AlCl3 electron deficient होता है। एक तो ये बात है कि कोवैलेंट है, है ना, और AlCl3 अपनी लुईस एसिड कैरेक्टर को या इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को दूर करता है डाइमर बनाकर। ये बात आपने बोरॉन फैमिली में भी पढ़ी है। अब इसको मैं रिलेट करने जा रहा हूं इन दोनों को फजान रूल से। तो फजान रूल में ये कहते हैं, एक मेरी ट्रिक थी आपको याद होगा, मैक्सिमम चार्ज एससी ला। तो एससी ला ये कोवैलेंट कैरेक्टर के लिए था, smaller cation and larger anion. तो जो लार्जर एनायन होगा, जो लार्जर एनायन होगा वो कोवैलेंट कैरेक्टर होगा। अब यहाँ पे कैटायन AlF3 में और AlCl3 में सेम था। अब Cl जो है वो लार्जर एनायन है तो ये कोवैलेंट होगा, और एक कोवैलेंट है एक बॉन्ड में तो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन, तो तीन के लिए छह इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, ठीक है ना, लुईस एसिड कैरेक्टर होगा। अब जबकि AlF3 जो है, AlF3 में लार्जर एनायन नहीं है, ठीक है ना, और उस हिसाब से भी देखें तो इसकी तुलना में ये कोवैलेंट नहीं है, एक आयनिक कंपाउंड है, ठीक है ना, इसमें इलेक्ट्रॉनों का कंप्लीट ट्रांसफर होता है मेटल से नॉन मेटल में, जबकि इसमें शेयरिंग होती है। तो ये जो है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है और ये नहीं है। उसका मेन रीजन यही है कि ये AlCl3 जो है वो कोवैलेंट है, जबकि AlF3 जो है वो क्या है, AlF3 एक आयनिक कंपाउंड है। तो यहां पर ऑप्शन नंबर क्या होगा जल्दी से बता दें।
AlCl3 is a covalent compound while AlF3 is an ionic compound. और आयनिक कंपाउंड है तो डेफिशिएंसी होगी नहीं, तो ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट नहीं होंगे, ठीक, AlCl3 हो जाएगा। तो यहाँ पर थर्ड, अ, सेकेंड आंसर हो जाएगा 51 का, 51 का सेकेंड होगा, ठीक है ना। चलिए 52 में देखिए क्या है, 52 देखिए क्या कह रहा है, ये कहता है 52 कि the extent to which a solute is dissolve or associated can be expressed by van't Hoff factor. ये बात बिल्कुल सही है, किसी <clears throat> सॉल्यूट की वो एक्सटेंट जिसमें वो डिसॉल्व होता है, ठीक है ना, तो उसको एक्सप्रेस करने का तरीका है वेंट हॉफ फैक्टर, आप सब लोग इस बात को जानते हो, है ना। तो ये बात बिल्कुल सही है, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो गलत हो। आई की वैल्यू दिया है calculated colligative property upon observe colligative property, ये गलत है, ये ऑब्जर्व टर्म ऊपर होना चाहिए था, कैलकुलेटेड टर्म नीचे होना चाहिए था, तो ये जो है गलत हो गया। जल्दी से इसका आंसर बताएँ क्या होगा, 52 का आंसर बता दें क्या होगा जल्दी से, बोलो भाई जल्दी से, जो भी बच्चे जुड़े हैं जल्दी से बताएँ कृपया आंसर क्या होगा, जो भी बच्चे जुड़े हैं, ठीक। तो पहला सही और दूसरा गलत है, तो statement 1 is correct but second is incorrect, second option हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 52 में, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर 53 आ गया, बोरॉन फैमिली, अच्छा सवाल है बहुत, आप सब लोग जानते होंगे। तो 51 और 52 दोनों में सेकंड ऑप्शन है। आइए देखते हैं 53, तो इसमें डाईबोरेन के बारे में आपसे पूछ रहा है, तो डाईबोरेन अगर हम बना लें, आइए तो डाईबोरेन हम बना ले रहे हैं, दो ब्रिज हाइड्रोजन होते हैं बेटा इस तरह से। तो अब देखिए क्या, ये इसका इलेक्ट्रॉन होगा बोरॉन का, क्योंकि दो इंगेज हैं, एक बचा है वो ये हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन यहाँ, इसी तरह इस वाले बोरॉन का यहाँ, हाइड्रोजन का यहाँ। तो इस तरह से हम अगर देखेंगे यहाँ पर तो ये इस तरह से बनाना बॉन्ड बन जाएगा ऊपर और नीचे भी, ठीक है ना। अब इस बनाना बॉन्ड में आप देखोगे तीन सेंटर और दो इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व हैं, तो ये three C two E type bond होगा, और इधर वाला two C two E bond, two C two E bond होगा, ठीक है ना। इधर वाला क्या होगा, टू सी टू ई बॉन्ड होगा। तो बोरॉन यहाँ पर जो होता है एस पी थ्री हाइब्रिडाइज होता है, सभी लोग जानते हो, ठीक है ना, ये बात मैंने आपसे बताई है, ठीक। तो बोरॉन एस पी थ्री हाइब्रिडाइज होता है।
There are two terminal B H for each boron atom. एक बोरॉन के लिए देखो टर्मिनल हाइड्रोजन कितने हैं, दो। टोटल टर्मिनल हाइड्रोजन यहाँ चार हैं और ब्रिज हाइड्रोजन दो हैं। एक बोरॉन के लिए कितने हैं, दो हैं। तो, अ, ये भी बात सही है, ये भी बात सही है। There are twelve bonding electron available. अब जरा देखो, दो इसमें, दो इसमें, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तो टोटल बारह इलेक्ट्रॉन इसकी बॉन्डिंग में भैया इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है ना। कितने होते हैं, बारह इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि तीनों ही जो हैं वो सही हैं, इसलिए हम लोग जा रहे हैं ऑल ऑफ दीज के साथ। Fourth will be the correct answer. Fifty four, fifty four में क्या होगा, फोर्थ, ए, फिफ्टी थ्री में फोर्थ होगा। आइए फिफ्टी फोर में देख लेते हैं क्या है। In, uh, which of the following compounds three C two E bonds are present. तो यही बनाना बॉन्ड थे, तो बी टू एस सिक्स में भी होते हैं, मैंने आपसे बताया है। बेरिलियम और मैग्नीशियम के हाइड्राइड्स के पॉलीमर में भी होते हैं, है ना। ये बात स्टेबिलिटी के लिए पॉलीमर बनाते हैं और इनमें भी ये पाए जाते हैं, है ना। और <clears throat> इनको ही बोलेंगे three C two E bond. तो इनमें भी पाए जाते हैं, ये बात भी मैंने आपको बताई थी, क्लास में भी बताई थी, ठीक है ना। ये बात आपको तो डाइबोरेन में भी हमने देख ही लिया, इन दोनों में भी होते हैं, तो हम बोल सकते हैं यहाँ पर सबसे अच्छा आंसर फोर्थ है। Fourth will be the correct answer for question number fifty two. आगे देख लीजिए, अ, फिफ्टी फोर का फोर होगा भाई, ठीक। क्वेश्चन नंबर पचपन देखिए क्या कह रहा है। मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप की बात कर रहा है। यहाँ पर मिक्सचर्स कुछ दिए हुए हैं, तो देखिए इसके लिए एक फंडामेंटल बात हमेशा याद रखिएगा कि, अ, ऐसा सोल्यूशन जो लार्ज निगेटिव डेविएशन शो करता है वो जो है maximum boiling point azeotrope show करता है, मतलब अपोजिट हो जाता है। अगर मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट है तो निगेटिव डेविएशन देखेंगे ज्यादा से ज्यादा, और मिनिमम होगा तो पॉजिटिव वाला देखेंगे, ठीक है ना। बात समझ में आ रही होगी आपको, ठीक। तो यहां पर हम ये बोल सकते हैं कि अगर एच एन ओ थ्री और एच टू ओ की बात करते हैं तो ये निगेटिव डेविएशन में आ रहा है, तो ये जो है ये शो करेगा large negative deviation, so can form maximum boiling point azeotrope. तो इसका जो आंसर है पहला ही हो जाएगा, पहला ही ऑप्शन हमें यहाँ पे मिल गया है, ठीक है ना। इसका पहला ही ऑप्शन हम लोगों को मिल गया है, इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक। अभी दूसरा वाला जो है ये, अ, ये मिनिमम बॉइलिंग टेम्परेचर, ये मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप का एग्जांपल है, क्योंकि ये, ये पॉजिटिव डेविएशन शो कर रहा है, ठीक है, अपोजिट होते हैं कुल मिलाकर, ठीक। अगर यहाँ पर आपसे मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप, तो ये कौन शो करेगा, जो ज्यादा निगेटिव डेविएशन शो करते हैं, है ना। तो ये बात आप याद रखिएगा, ये बात आप जानते भी होंगे। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन हम लोग को मिल गया है जो मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट एजियोट्रॉप के बारे में, अ, फॉर्म कर रहा है। तो इस हिसाब से इसकी जानकारी आपको पेज नंबर 49 में मिल जाएगी नई किताब में। अगर पुरानी किताब है तो पेज नंबर 41 में आपको ये मिल जाएगा, आप देख सकते हो भाई, ठीक। क्वेश्चन नंबर 56 देखो क्या होता है। 56 Raoult's law is state as, तो ये ओवरऑल है, ठीक बात है, और आप अगर डायरेक्टली इसको पढ़ते हो तो इस, ये इस तरह से कर लेते हो। पहले तो देखो डाल्टन्स लॉ से जो टोटल प्रेशर होता था वो इंडिविजुअल पार्शियल प्रेशर का सम होता था, और इसमें जो ये प्रेशर होता था ये मोल फ्रैक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता था। तो P1 है जैसे, तो directly proportional to mole fraction of first component. तो यहाँ से जो निकलता था बेटा वो P1 बराबर, अ, P not one और ये, ये मोल फ्रैक्शन पहले कंपोनेंट का। इसी तरह P2 भी हो जाएगा बेटा क्या, P2 not और ये mole fraction of second component. अब P1 P2 को ऐड कर दो, तो P1 P2 को ऐड करोगे तो बेटा क्या हो जाएगा, P बराबर है ना P1 not X one plus P two not X two, है ना। ये जो है ये X one X two mole fraction बता रहे हैं दोनों कंपोनेंट के बारे में। आप सभी लोग इस बात से सहमत हो गए, तो ये स्टेटमेंट सही है। Solution which obeys Raoult's law over the entire range of concentration are called ideal solution. जो ओबे करता है आइडियल सोल्यूशन कहलाता है। एनसीईआरटी की लाइन है, सभी लोग जानते होंगे। जल्दी से कमेंट करें भाई, जल्दी से कमेंट करें, क्या बात समझ में आ गई? और ये आपको पेज नंबर 47 में मिल जाएगा, और अगर पुरानी किताब है तो ये आपको 38 पेज नंबर पे मिल जाएगा। आप देख सकते हैं। आस्था मिश्रा जी गुड इवनिंग, कैसा रहा आपका पेपर? ठीक है, और सभी लोग बताएँ, और सभी लोग बताएँ, 11 लोग हैं तो जितने भी हैं बताएँ। तो दोनों ही स्टेटमेंट ही सही है बेटा, तो हम इसमें क्या आंसर देंगे? Both statement 1 and second are correct, fourth will be the correct answer for question number 56।
तो 56 के लिए जो है फोर्थ हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब है। आइए आगे चलते हैं भैया। 57 में देखिए क्या कह रहा है। 57 में देखिए कह रहा है कि the value of van't Hoff factor, van't Hoff factor पूछ रहा है, है ना, for aqueous solution of K four F E C N six. तो अगर इसको ही डिसोशिएट करेंगे तो four K plus plus F E C N six, है ना, तो इस तरह से ये बनेगा, आप ये देख सकते हैं। तो टोटल आयंस कितने हो गए यहाँ, पांच, है ना। तो यहां से आई बराबर होता क्या है, one plus N minus one times alpha, ठीक। अब एन की वैल्यू यहां पे रख दीजिए, एन की वैल्यू यहां पे रख दीजिए, तो one plus five minus one alpha, तो one plus four alpha will be the answer for this question, ठीक है। वन प्लस फोर अल्फा पहला हो जाएगा 57 का पहला, ठीक है ना, 57 का पहला हो जाएगा। उम्मीद कर रहा हूं आ गया होगा आपको, देख लीजिए कहीं कोई दिक्कत तो नहीं किसी को। पेपर सही था आस्था जी, अच्छा बहुत अच्छी बात है। क्वेश्चन नंबर 58 में आ जाइए, क्या कह रहा है 58 में, atmospheric pressure which of the following solution will have highest freezing point. देखिए सबसे पहले इसमें हम लोग देखेंगे डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। तो ये जो डेल्टा टी एफ होगा प्रोपोर्शनल टू I am हो जाएगा, ठीक है ना। अब आई इसके लिए वन और इसके लिए वन हो गया, तो इनके लिए पहले हम निकाल लेते हैं। तो 0.1 इंटू वन तो ये 0.1 हो गया। इसके लिए आइए एक बी ए टू प्लस और टू सी एल माइनस, तो इसके लिए आई की वैल्यू तीन हो जाएगी, तो ये 0.1 इंटू थ्री तो ये 0.3 हो जाएगा। इसका 0.05 इंटू वन हो जाएगा तो 0.05 है ना। इसके लिए 0.10 इंटू टू कर देंगे एन ए प्लस और सी एल माइनस, तो यहां से क्या आ जाएगा 0.20 आ जाएगा। तो अब ये तो, अ, जो डिप्रेशन था ये फ्रीजिंग पॉइंट में, तो ये जितना कम होगा, ये जो फ्रीजिंग पॉइंट है उतना ज़्यादा होगा। तो इसमें सबसे कम वैल्यू किसकी है जल्दी से बताएं। इसमें सबसे, सर बहुत लोगों को पता नहीं है कि पेपर डिस्कशन इस चैनल पे होता है। बेटा थंबनेल ऑलरेडी शेयर कर दिया जाता है, ठीक है ना, कोई बात नहीं, सत्रह लोग जुड़े हैं, बहुत अच्छी बात है कि सत्रह लोग तो हैं अपने साथ, हर चीज़ में हम लोग पॉजिटिविटी देखें है कि नहीं। तो बहुत लोगों को पता है और बहुत लोगों को ये भी पता है कि इसी चैनल पर होगा, जैसे आपको पता है, है ना, ठीक है।
तो यहाँ पे जो सबसे कम वैल्यू है वो किसकी है? सबसे कम वैल्यू देखिए सुक्रोज के लिए जा रही है 0.05। तो जब सबसे कम यही है तो फ्रीजिंग पॉइंट इसी का सबसे ज्यादा होगा। आस्था मिश्रा जी का जवाब बिल्कुल सही, 58 का थर्ड आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं। 59 में देखिए क्या कह रहा है। 59 में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर, अ, bond dissociation energy of, uh, boron single bond fluorine in BF3 646 kilo joule per mole, uh, whereas that of carbon fluorine in CF4 is five, uh, 515 kilojoule per mole. The correct reason for higher, uh, boron fluorine bond dissociation energy as compared to CF. तो देखिए, अ, हाँ चर्चित भाई बिल्कुल सही कह रहे हैं। एक बार आप लोग जितने हैं वो वीडियो को लाइक कर दें प्लीज़। हमारी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो को लाइक कर दें, जो लोग जुड़े हुए हैं, जो लोग भी हैं अभी वो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए। तो देखिए अगर हम बी एफ थ्री की बात करते हैं बेटा, तो बी एफ थ्री में 3 सिग्मा और 0 लोन पेयर से एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन आता है, ठीक है ना। अब एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है, अब एक वैकेंट पी ऑर्बिटल यहाँ पर प्रेजेंट है और आपने सुना होगा इसमें बैक बॉन्डिंग भी है, तो ये अपनी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी बैक बॉन्डिंग के द्वारा दूर कर लेते हैं, जिनसे कोई एक फ्लोरीन जो है अपना लोन पेयर दे देता है, क्योंकि यहाँ पर एक वैकेंट पी ऑर्बिटल है, एस पी टू है ना, तो एक पी है, तो वैकेंट पी ऑर्बिटल प्रेजेंट है, है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, वैकेंट पी ऑर्बिटल है तो यहाँ पर जो है, अ, बैक बॉन्डिंग इफेक्टिव होगी, पी पाई पी पाई बॉन्डिंग यहाँ पर आपको सीधे सीधे नजर आ रही है। जबकि, अ, सी एफ फोर में अगर हम बात करेंगे, ये जो दिया हुआ है सी एफ फोर, तो सी एफ फोर में अगर आप देखोगे तो इस तरह से होगा, 4 सिग्मा और 0 लोन पेयर से 4, 4 का मतलब एस पी थ्री। यहाँ पर पी ऑर्बिटल वैकेंट नहीं है, ध्यान से देख लीजिए, यहाँ पर पी ऑर्बिटल वैकेंट नहीं है। अब जब यहाँ पे वैकेंट नहीं है तो यहाँ पर उ-, उतनी इफेक्टिव नहीं है, है ना। तो हम सीधे सीधे बोल सकते हैं, अ, यहाँ पर है ही नहीं वो चीज़, जबकि यहाँ पर वैकेंट पी ऑर्बिटल था, है ना। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन होगा जल्दी से कमेंट करके बताएँ, मैंने आपको बता दी है सारी बातें, जल्दी से बता दीजिए। ऑक्टेट कंप्लीट हो गया था सी एफ फोर में, तो पी पाई पी पाई नहीं होगा, ठीक है। जल्दी से आंसर दें, चर्चित, आस्था और सभी लोग बी आंसर दे रहे हैं। तो देखिए क्या है, अ, significant P pi P pi interaction between B and F in B F three, बिल्कुल सही, बैक बॉन्डिंग Whereas there is no possibility of such interaction between C and F, है ना। यहाँ वैकेंट पी ऑर्बिटल नहीं था, यहाँ पर था, तो यहाँ पर ज़्यादा इफेक्टिव है, यहाँ पर नहीं है, ठीक है ना रोहित जी। तो सेकंड ऑप्शन के साथ जा रहे हैं 59 में, आगे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 60 देखिए क्या कह रहा है। और क्वेश्चन नंबर 60 स्टेटमेंट है और ये आपको पेज नंबर 53 में न्यू बुक में मिलेगा और पुराने में अगर आपको ये देखना है तो आप पेज नंबर 44 में देख सकते हो। और मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि जितनी भी एनसीईआरटी में टेबल दी हुई है कृपया करके उनको ज़रूर पढ़ा करिए और उनको ज़रूर जब आप पढ़ेंगे तो निश्चित तौर पर आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो reverse osmosis is used in desalination of sea water, ठीक है। Ebullioscopic constant and cryoscopic constant for water, ये टेबल दी हुई है और दोनों ही वैल्यू जो हैं ये बिल्कुल सही हैं। आपको इस पेज नंबर पे टेबल मिल जाएंगी, उसको देख लीजिएगा, है ना। और ये वैल्यूज आपको मालूम भी होनी चाहिए, तो इनको याद कर लीजिएगा। दोनों ही स्टेटमेंट जो हैं इसमें वो करेक्ट हैं, तो दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं, तो both statement one and second are correct. Fourth will be the correct answer for question number. Rohit ji क्या कह रहे हैं भाई बताएं, डिस्कशन हो रहा है बेटा ये, है ना, तो जितना संभव है उतनी सारी बातें आपको बताई जा रही हैं, फिर भी कोई दिक्कत हो तो ज़रूर आप बताएं। आप लग रहा है पहली बार चैनल पर आए हैं और हमारे में तो शायद पहली बार है रोहित जी। अब देखिए क्या कह रहा है, Elevation in boiling point of a solution of non-electrolyte is, uh, 0.60. What is the depression in freezing point for the same solution? आपको KF दिया हुआ है, आपको K, K भी दिया हुआ है। तो एक नॉर्मल रिलेशन होता है कि delta T F upon delta T B बराबर K F upon K B, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यूज रख लीजिए। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट आपको दिया हुआ है, तो ये जो है आपको दिया हुआ है डेल्टा टी एफ, और ये कितना दिया 0.60, और ये के एफ कितना दिया हुआ है, ये दिया है 31.8 अपॉन कितना है 5.01, है ना। अब जब इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा कितना, ये कितना आ जाएगा भाई जल्दी से बोलो, कोई बात नहीं बेटा, धीरे धीरे अच्छे से आप करेंगे रोहित जी, ठीक है। आप लगातार, अ, चैनल पे रहिए, newlight neet पर कंटिन्यू क्लासेस हो रही हैं, आप उसे ज्वाइन करिए, आपको उससे बहुत फायदा होगा, ठीक है। चलिए, तो अब, अ, इसकी वैल्यू जो आएगी वो 6.34 आ रही है। अब 6.34 अगर वैल्यू आ रही है तो यहाँ से अब ये इसको हम इससे मल्टीप्लाई करवा देंगे तो डेल्टा टी एफ बराबर 6.34 इंटू 0.60, तो यहाँ से आंसर आ जाएगा 3.80। आंसर क्या आ जाएगा? 3.80। पलक जायसवाल जी, कन्हैया जी, बहुत बहुत स्वागत आप लोगों का, ठीक है ना। तो यहाँ पे 3.80 आंसर आ रहा है सभी लोगों का पहला ऑप्शन, मुझे उम्मीद है। चलिए क्वेश्चन नंबर 62 को देखते हैं। कह रहा है कि वेपर प्रेशर तुम्हें दिया हुआ है और vapour pressure of pure benzene and toluene आपको दिया है 160 and 60 torr respectively, then the mole fraction of toluene in vapour phase पूछा है। ध्यान रखिएगा, if equimolar solution of, uh, benzene and toluene are mixed, equimolar लिए गए हैं तो हम इनका किसी का भी एक्स मोल मान ले रहा हूं मैं, एक्स मोल मैंने माना किसी का भी, तो मान लो बेंजीन का mole fraction, mole fraction of benzene मैं लूंगा तो x upon x plus x, x by two x, ये मतलब कितना आ जाएगा वन बाई टू, मतलब जीरो पॉइंट फाइव। दोनों का ही मोल फ्रैक्शन कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा। सुबह से होती है कन्हैया जी, धन्यवाद भैया रोहित। हमेशा इस चीज में कभी रोहित मत देखो कि मुझे ये नहीं आता, कोई बात नहीं, कोई चीज ना आना बिल्कुल भी बुरी बात नहीं होती रोहित, है ना। हमें जानना नहीं है, हमें सीखना नहीं है, है ना, वो सबसे बुरी बात होती है। तो वो चीज नहीं होनी चाहिए। बाकी जीवन भर इंसान सीखता है, हम सभी लोग देखा जाए तो स्टूडेंट हैं, ठीक है, जिंदगी भर सब लोग सीखते रहते हैं। कभी-कभी कोई ऐसी बात पता चल जाती है जो आपको नहीं पता होती है, है ना। तो याद रखिए और आगे बढ़िए, खूब खुश रहिए। चलिए, तो अब देखिए, अ, यहाँ पे ये तो मैंने बता दिया कि जो मोल फ्रैक्शन है तो इनके लिए इतना हो जाएगा। तो अब यहाँ से प्रेशर का जो टर्म है हम प्रेशर एक्सप्रेशन से निकाल लेते हैं। राउल्ट लॉ का जो है बेंजीन के लिए है और ये टोलुइन के लिए है। अब देखिए इसके लिए कितना दिया है, अ, वेपर प्रेशर आपको प्योर बेंजीन और टोलुइन के लिए दिया है 160, तो बेंजीन के लिए 160 दिया है, तो 160 इंटू जीरो पॉइंट फाइव प्लस, अ, 60 है, 60 इंटू जीरो पॉइंट फाइव, तो ये कितना हो गया 80 प्लस 30, 110, कितना हो गया बेटा 110।
है ना। तो ये हो गया 110, तो यहाँ से प्रेशर आ गया है, ठीक। अब देखिए क्या कह रहा है, अब आपको वेपर फेज में चाहिए, तो इसके लिए अगर हम देखेंगे तो फार्मूला होगा। अब पीटी के लिए हम लोग अभी हम लोगों ने पढ़ा है ये कितना आया है, तो हम ये देख सकते हैं, ये टोलुइन का जो ये प्रेशर है, तो इसके लिए P naught toluene into mole fraction of toluene upon P कर दोगे, तो ये कितना था बेटा, ये 60 था इंटू 0.5 था, और P तो अभी हम लोगों ने निकाल ही लिया है, कितना आया 110, तो 110 कर दिया, तो थर्टी अपॉन थर्टी अपॉन 110 आंसर आ रहा है। तो ये थ्री बाई इलेवन। सुबह बेटा 8 बजे से आपको, अ, क्लासेस होंगी newlight NEET चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। क्लासेस के साथ साथ आपको, अ, neet exam से रिलेटेड हर इंफॉर्मेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी, और समय समय पर, अ, कहने से अच्छा मैं ये कहना चाहूँगा कि आपको तुरंत मिलेगी, ठीक है, सुबह 8 बजे से बेटा। चलिए तो, अ, यहाँ से आंसर इसका बता दें, 62 का आंसर क्या आएगा, जल्दी से बोले भाई। 62 का आंसर क्या आएगा, 0.27 बोल रहे हैं, है ना, तो ये वैल्यू निकाल लीजिएगा, 0.27 आंसर आ जाएगा फोर्थ। चलिए क्वेश्चन नंबर 63, अब देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 63 में। 63 में चलिए आंसर बताएं, पलक जायसवाल, कन्हैया जी आंसर बता दें भाई। देखिए क्या कह रहा है, fifty M L, A twenty five M L N by ten K M N O four solution है। तो अब इसके लिए ग्राम इक्विवेलेंट अगर हम निकालेंगे तो आइए निकाल लेते हैं। तो ये एम एल में है तो हमें ग्राम इक्विवेलेंट निकालना है, तो ये हमने इसको ये वन बाई टेन को ज़ीरो पॉइंट वन भी लिख सकते हैं, और लीटर के लिए 1000 से हमने इसको डिवाइड कर लिया। तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ से जो इक्विवेलेंट आएंगे 0.025 ग्राम इक्विवेलेंट के एम एन ओ फोर। अब इतने ही रिक्वायर होंगे रिएक्शन के लिए फेरस अमोनियम सल्फेट के, एफ ए एस के, ठीक है ना, इतने ही रिक्वायर होंगे और इतने ही रिएक्ट करेंगे। तो 0.0025 gram equivalent ferrous ammonium sulphate react करेगा। अब यहाँ से हम एक बात जानते हैं कि ग्राम इक्विवेलेंट बराबर वेट अपॉन इक्विवेलेंट वेट। अब इसका जो इक्विवेलेंट वेट है वो होता है 392, ठीक है ना, याद रखिएगा।
इक्विवेलेंट वेट जो होता है वो कितना होता है, 392। तो अब यहाँ से आप देखिए, यहाँ पे ये ग्राम इक्विवेलेंट कितने हैं बेटा, 0.0025 बराबर W अपॉन 392। तो यहाँ से W बेटा कितना आ जाएगा, 0.025 इंटू 392, मल्टीप्लाई करेंगे भैया तो यहाँ से आंसर आएगा 0.98 ग्राम, 0.98 ग्राम फेरस अमोनियम सल्फेट। अब यहाँ पे प्योरिटी पूछ रहा है आपसे, तो प्योरिटी आप सैंपल के लिए आप इनका ये परसेंटेज निकाल लीजिए। तो परसेंटेज प्योरिटी ध्यान दीजिएगा, तो ये कितना दिया है बेटा, 0.98 दिया हुआ है, और ये कितना दिया हुआ है, 3.92 इंटू हंड्रेड। आंसर बोलें भाई जल्दी से, थैंक यू। आंसर बोलें, आंसर बता दें भैया। कन्हैया जी का आंसर आ गया पहला। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो 25% आंसर आएगा। आप देख लीजिए कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है। एक एक स्टेप आपको मैं बता रहा हूं जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक। तो 25% आंसर हो जाएगा 63 में। चलिए 64 में आ रहा है कि Raoult law is a special case of Henry's law statement, ठीक बात है। दूसरा स्टेटमेंट है the solubility of a gas in liquid is directly proportional to the pressure of gas, ये हेनरीज लॉ कहता है। तो ये बात भी जो है बिल्कुल सही है। तो दोनों ही जो यहाँ पर स्टेटमेंट हैं, thank you so much ma'am, है ना। तो ये जो दोनों ही सेंटेंस हैं यहाँ पे सही हैं, इसमें कुछ विशेष ऐसा है भी नहीं, ठीक। हाँ कन्हैया जी, इसी पर मिलेगा और newlight neet पर मिलेगा। ये चैनल newlight PRAYAAS है, ठीक है। तो दोनों ही सेंटेंस इसके स्टेटमेंट के सही हैं। जल्दी से आंसर बता दें क्या होगा। फोर्थ हो जाएगा, ठीक है ना। तो both statement are correct, fourth will be the correct answer 64 में। क्वेश्चन नंबर 65 में कैलकुलेशन बेस्ड न्यूमेरिकल है, आइए देखते हैं। द वेपर प्रेशर दिया है आपको इतना इतना, the vapour pressure of solution of urea आपसे पूछा है। तो relative lowering in vapour pressure is equal to the mole fraction of solute, apply करिए, आंसर पाइए। हाँ वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
जी कन्हैया जी बहुत बहुत बढ़िया, धन्यवाद, सब्सक्राइब कर लिया आपने। तो relative lowering in vapour pressure के लिए बात कर लेते हैं। तो P naught water minus P naught solution upon P naught water is equal to mole fraction of solute, mole fraction of solute. अब इस पे हमें लगाना है और लगा दीजिए सीधे से, आंसर बताएं क्या होगा। 64 का 4 होगा, पलक जी बता रही हैं, बिल्कुल सही जवाब। आइए 65 में। अब देखिए इसके लिए कितना वेपर प्रेशर दिया है, 23.62 माइनस पी नॉट, इसका ये निकाला और ये दिया है 23.62 बराबर मोल फ्रैक्शन हमें निकालना है। तो मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट, तो मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के लिए हम लोग देखो क्या करेंगे। तो यूरिया यहाँ पे सॉल्यूट है तो 1.5 और इसका मोलर मास 60 अपॉन 1.5 अपॉन 60 और सॉल्वेंट है वाटर 50 ग्राम, 50 अपॉन 18। अब इसको सॉल्व कर लेंगे। पी नॉट सॉल्यूशन की वैल्यू हमें निकालनी है। पी नॉट सॉल्यूशन की वैल्यू अगर हम यहाँ से निकालेंगे तो पी नॉट सॉल्यूशन की वैल्यू आप निकालिएगा, आंसर बता दीजिए क्या आ रहा है। सी आ रहा है आंसर, कुछ लोग बता रहे हैं डी आ रहा है, पलक फोर्थ, तो इसका आंसर आ रहा है 23.41 mm, ठीक है ना, फोर्थ ऑप्शन आएगा। बिल्कुल सही जवाब दिया पलक ने, हाँ बिल्कुल सही, आस्था का भी जवाब सही है, ठीक। फोर्थ होगा यहाँ पे 65 का फोर्थ आंसर। 66 में फिर से calculation, numerical problem, osmotic pressure दिया है, ऑस्मोटिक प्रेशर दिया है और बात हो रही है नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट बेंजीन की। तुरंत आप एक्सप्रेशन लगा दीजिए, पाई वी बराबर सी आर टी, ठीक है ना। तो अब यहां पर अगर हम लोग देखेंगे पूछा क्या है हमसे, तो इन्होंने पूछा है मोलर मास पूछा है, तो हम लोग निकाल लेंगे। यहां पर हम बोल सकते हैं पाई वी बराबर W by M R T, तो जो एम हमें निकालना है वो क्या होगा, W R T upon pi V, है ना। तो डब्ल्यू आपको यहाँ पे कितना दिया है आप देखिए, <coughs> कितना दिया, 2 दिया है भाई, है ना। ये तो कंसंट्रेशन ही आपको दे दिया था इन्होंने। हाँ, तो यहाँ से कंसंट्रेशन से ये दिया हुआ है, तो सीधे सीधे सिर्फ वैल्यूज रखनी है। आर की वैल्यूज भी आपको दी हुई है। जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा।
ठीक, हाँ निगलेक्ट कर सकते हैं पलक जी, बिल्कुल, उससे और आसान आ जाएगा, कोई विशेष फर्क वैसे भी नहीं पड़ेगा। ठीक, जल्दी से बताएं। अब देखिए यहां पर सिर्फ हमें वैल्यूज रखनी है, टू इंटू आर की वैल्यू 8.3। अब यहाँ पे टेम्परेचर कितना दिया था भाई, 25 डिग्री सेल्सियस दिया है, तो 298 केल्विन दिया हुआ है। अपॉन पाई कितना दिया है, 20.6 इंटू वी कितना दिया है, जल्दी से बताएं भाई, जल्दी से बोलें। अब यहां पे आंसर क्या आ रहा है आपका, 240 के आसपास। एक मिनट, माइक गिर गया है, लगा लूं मैं। सी आ रहा है, है ना, तो यहां से कितना आ जाएगा, जो एम आएगा वो कितना आ रहा है, 239.9 के आसपास आ रहा है, 0.8 के आसपास आ रहा है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ रहा है, third will be the correct answer, third answer आ रहा है। ठीक, कौन सा आ रहा है, थर्ड आंसर आ रहा है, देख लीजिए 66 में। 67 में देखिए क्या कह रहा है, 67 में कह रहा है which of the following liquid pair show positive deviation. तो देखिए एनसीईआरटी में आपको सारी बातें दी हैं कि एसीटोन और क्लोरोफॉर्म ये निगेटिव डेविएशन शो करते हैं, ठीक है ना। एसीटोन और बेंजीन जो है वो पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं। कैसा डेविएशन शो करते हैं, पॉजिटिव डेविएशन। बाकी एसिड वाटर है, ये भी जो होगा ये आपका निगेटिव को शो करेगा। अब यहां पर हमें देखना ये है कि ये पॉजिटिव डेविएशन है। अब पॉजिटिव डेविएशन के लिए हम बोल सकते हैं जो, अ, ए बी, अ, इंटरेक्शंस होती हैं वो वीकर होती हैं ए ए से और बी बी से। साथ साथ एक बात और हम बोल सकते हैं कि, अ, लिक्विड मिक्सचर अगर पॉजिटिव डेविएशन शो करता है तो वेपर प्रेशर ऑफ मिक्सचर जो होता है वो ऑलवेज हायर देन होता है vapour pressure of ideal mixture से, ठीक है ना। तो ये बात आप याद रखिएगा। तो सेकंड ऑप्शन यहां पर जो है सिंपली हो जाएगा 67। 68 देखिए क्या कह रहा है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड की बात कर रहा है। तो देखिए मैंने तुमसे कहा था कि एसएन और पीबी एम्फोटेरिक होते ही हैं, और जब ये एम्फोटेरिक हैं तो इनका ऑक्साइड हो, है ना, ऑक्साइड में मतलब मोनो ऑक्साइड हो, डाई ऑक्साइड हो, वो सबके सब एम्फोटेरिक होंगे। कैसे होंगे? एम्फोटेरिक होंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। तो एम्फोटेरिक क्या है? S N, P B, S N O, तीनों ही तो एम्फोटेरिक हैं। तो एम्फोटेरिक तीनों हैं, तो ऑल में हम लोग जाएंगे, किसमें जाएंगे? ऑल में। तो इसका आंसर क्या होगा बेटा? फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 68 का।
69, बोरिक एसिड आपको दिया हुआ है, ए, कह रहा है is a weak monobasic acid, it act as a Lewis acid by accepting electron from hydroxyl ion. जल्दी से बताएं भाई, बहुत सरल सवाल है, बिल्कुल सही एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। वीक मोनोबेसिक एसिड होता ही है, है ना, लुईस एसिड है, नॉट प्रोटिक एसिड है, ये सारी बातें क्लास में बता चुका हूं, ठीक, ये सारी ही बातें आपको मैं बता चुका हूं, ध्यान रखिएगा इसको। हाँ हाँ बिल्कुल सही बात, सर ने ट्रिक बताया था, बिल्कुल भैया। Borax is a white crystalline solid of formula. तो देखो हमने तुमसे ये बात कहा था कि N A two B four O seven dot ten H two O को रिप्रेजेंट करने का ही दूसरा तरीका ये था, याद होगा, ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है। तो दोनों ही चीजें सही हैं यहाँ पर, बहुत स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट हैं, दोनों ही स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट हैं बेटा, ठीक है ना, दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा 69 में। क्वेश्चन नंबर 70, एलोट्रोपिज्म शो करने का रीजन दो ही मैंने बताया था तुम्हें। एक तो मैंने तुमसे कहा था कैटिनेशन होता है, और दूसरा मैंने तुमसे कहा था कि P pi P pi bond formation, है ना। ये दोनों ही बातें एनसीईआरटी में लिखी हुई हैं, आप लोगों को क्लास में भी मैंने बताई हैं, ठीक। एक जरा वो जो क्वेश्चन हम लोगों ने अभी किया था 66, उसमें आपको कंसंट्रेशन दिया था, जो मैंने डब्लू ले लिया था, तो कंसंट्रेशन दिया था, तो वहां से हम लोगों ने वॉल्यूम उसका निकाल लिया था लीटर में लेके, ठीक है, तो 1 आ जाता, ध्यान रखिएगा उसको। वो 2 ग्राम पर डेसीमीटर क्यूब दिया हुआ था, हम ना, हमने उसको सिर्फ ले लिया था, तो उस हिसाब से आप ध्यान रखिएगा। हालांकि आंसर अपना आ रहा है, उससे कोई दिक्कत नहीं है, वैल्यूज हमने रख दी थी इसलिए मैंने आपको ही बताना उचित समझा, ठीक है। तो कैटिनेशन और P pi D pi bond दोनों ही होते हैं, तो यहां पर ये, ये जो है बोथ हो जाएगा, 70 का थर्ड हो जाएगा, 70 का क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा, third will be the correct answer question number 70 में, ठीक है ना। डायमंड कोवैलेंट है, एनसीईआरटी रेड बॉक्स वहां से उठाया गया है। It has a high melting point, मैंने कहा था क्योंकि उसका rigid three D network structure होता है भैया, है ना, थ्री डी नेटवर्क स्ट्रक्चर होता है। जल्दी से बताएं सभी लोग, कमेंट करें जो जो हैं अभी।
जल्दी से बोलें, 17 व्यूअर्स हैं और आंसर नहीं दे रहे हैं, कितनी बुरी बात है। तो due to three D network second option हो जाएगा यहां पर क्वेश्चन नंबर 71 में। 72 में फुलरीन्स आर ओनली, ये एनसीईआरटी की लाइन है, only pure form of carbon because they have smooth structure without having dangling bond. NCERT का है, बिल्कुल सही है, क्लास में पढ़ाया है। All the carbon atom of fullerene are sp2, sp3, ये गलत है, sp2 होता है बेटा। पहला सही है स्टेटमेंट और दूसरा वाला स्टेटमेंट है ना, हाँ डायरेक्ट एग्जाम्पल का क्वेश्चन है पलक जी, बिल्कुल सही बात है, है ना। तो यहां पे देखिए क्या है, पहला सही दूसरा गलत, तो statement first is correct and statement second is incorrect. 72 का सेकंड आंसर हो जाएगा, 72 का सेकंड आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सेकंड आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। आइए 73 में, when air is passed over coke at heat at sorry high temperature, यहाँ लाइट बहुत है ना तो थोड़ा हाई को हीट पढ़ लिया मैंने। द प्रोडक्ट इज, देखिए एक बात मैंने आपसे बताई थी, एनसीईआरटी में लिखी हुई है कि अगर कोक जो है अगर वो स्टीम से रिएक्शन करेगी, अगर वो स्टीम से रिएक्शन करेगी तो CO प्लस एच टू बनेगा और इसको हम बोलेंगे, अ, हम लोग इसको क्या बोलते हैं, वाटर गैस, सिन गैस, रेशियो भी वन इस टू वन का। अगर एक, अ, कोक एयर के साथ करेगी तो ओ टू भी होगा, एन टू भी होगा, तो यहाँ पे two C O plus four N two बनेगा, वन इस टू टू के रेशियो में सी ओ और एन टू का मिक्सचर कहलाता क्या है बेटा, प्रोड्यूसर गैस कहलाता है। क्या कहलाता है, प्रोड्यूसर गैस कहलाता है। तो यहाँ पर, अ, अगर एयर पास करेंगे तो प्रोड्यूसर गैस बनेगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा, हाँ, ठीक है ना, सेकेंड ऑप्शन 73 में। क्वेश्चन नंबर 74 में स्टेबिलिटी की बात कर रहा है तुमसे, तो स्टेबिलिटी के लिए, अ, अब देखिए यहां पर 3 प्लस 3 ऑक्सीडेशन स्टेट की बात हो रही है, तो याद रखिए कि ये है मान लीजिए, तो ऊपर से नीचे जाने पर प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में जो स्टेबिलिटी होती है, जो स्टेबिलिटी होती है वो डिक्रीज होती है। अब स्टेबिलिटी डिक्रीज होगी तो बी सी एल थ्री ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा T L C L three से, ठीक है ना। और जबकि प्लस वन में इन तीनों में इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से ऊपर से नीचे जाने पे प्लस वन ओ एस में स्टेबिलिटी इंक्रीज होती थी, क्लास में कई बार मैंने आपसे बताया है ये, ठीक है नितिन भाई।
अजय अग्ररी नितिन, है ना। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन होगा 74 में? पहला ही ऑप्शन हो जाएगा 74 में, पहला ही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आइए 75 क्वेश्चन देख लीजिए। 75 number, strongest bond among the following. Strongest bond self linking tendency सब लोग जानते हैं कि सबसे ज्यादा होती है कार्बन की, है ना, फिर सिलिकॉन की, फिर सल्फर की, फिर फास्फोरस, फिर ये, ये एक ऑर्डर होता है, हमने ट्रिक भी बताई थी तुम्हें इसकी। ये देखो क्या लिखा है, कशिश, क्या लिखा है, कशिश, और ये क्या लिखा है, पनौती। ट्रिक है छोटी सी और कुछ नहीं, ठीक। और कार्बन फैमिली में भी आप जानते हो कि सबसे ज़्यादा जो होती है वो कार्बन की, फिर सिलिकॉन की, फिर जर्मेनियम की, फिर एसन की, और जो लेड है वो कैटिनेशन शो नहीं करता है, ये बात एनसीईआरटी में दी हुई है। तो स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड जाहिर सी बात है सी सिंगल बॉन्ड सी में ही फॉर्म होगा, ठीक है ना। तो उम्मीद कर रहा हूं कि आपको डिस्कशन समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर 75 तक मैंने डिस्कस किए हैं, इसके बाद हाँ ऐसे ट्रिक है भाई छोटी सी, ठीक। तो चलिए 75 तक मैंने डिस्कस कर दिया, अब 76 से रिस्पेक्टेड रवि सर आपको डिस्कस करेंगे। तो ज्वाइन करिए सेशन को, जुड़े रहिए और अच्छा करिए। आइए sir, welcome.
Thank you. Good evening बच्चों, गुड इवनिंग। चलिए 75 तक हो गया, हम लोग 76 से 100 तक क्वेश्चन नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे। चलो, dry ice is, dry ice क्या होता है? सॉलिड CO2 को हम लोग क्या बोलते हैं? Dry ice. अच्छा यहाँ पर ये बताओ इसको आइस क्यों बोलते हैं? सॉलिड CO2 को आइस क्योंकि इसकी फिजिकल अपीयरेंस कैसी होती है? वाटर वाली जो आइस होती है उसकी जो फिजिकल अपीयरेंस होती है वह सेम अपीयरेंस इसकी भी होती है, इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं इसको? Dry ice. नेक्स्ट, चलो गिवन बिलो, यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। पहला स्टेटमेंट है S I F six minus two is known, यानी एग्जिस्ट करता है, whereas S I C L six not, मतलब S I F six minus two exist करता है और S I C L six minus two exist नहीं करता है। स्टेटमेंट सही है। अब देखो जरा क्यों, नॉट, ये एग्जिस्ट नहीं करता है। रीजन ये है कि एस आई के चारों ओर सिक्स फ्लोरीन, क्योंकि इनका साइज क्या छोटा है तो ये एग्जिस्ट करेगा, लेकिन अगर सिलिकॉन के चारों ओर अगर छः क्लोरीन आ जाएं, क्योंकि क्लोरीन का साइज क्या होगा, बड़ा फ्लोरीन के रिस्पेक्ट में, तो ये क्या हो जाएगा, स्टेरिक हिंड्रेंस यहाँ पर ज़्यादा डेवलप हो जाएगा, तो इसलिए ये एग्जिस्ट नहीं करता। तो स्टेटमेंट ये सही है। अच्छा, अगर यहाँ पर बोला जाए एन सी एल फाइव और पी सी एल फाइव, तो P C L five exist करता है और N C L five exist नहीं करता है। यहाँ क्या रीजन, स्टेरिक हिंड्रेंस बताओगे? कमेंट करके बताओ जरा क्या होगा इसका आंसर। N C L five exist नहीं करता है लेकिन P C L five exist करता है। यहां पर रीजन बताना है, नाइट्रोजन के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं होता है। नाइट्रोजन मैक्सिमम कितने बॉन्ड बना सकता है, चार, और यहां कितने बॉन्ड, पांच, क्योंकि सेकेंड पीरियड के एलिमेंट मैक्सिमम कितने बॉन्ड बना सकते हैं, चार, क्योंकि मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन रख सकते हो, ठीक है, तो ये एग्जिस्ट नहीं करेगा। चलो next statement two, boric acid H three B O three को अगर हीट करोगे तो एक मेटाबोरिक एसिड बनता है, फिर इसको अगर हीट करोगे तो ये बोरिक ऑक्साइड बन जाएगा, ठीक है, तो ये जेड क्या होगा, मेटाबोरिक एसिड। अच्छा, मेटाबोरिक एसिड किसी के लिए भी यूज कर सकते हैं, जैसे एच थ्री पी ओ फोर, अगर इसको हीट करेंगे, ठीक है, ये फास्फोरिक एसिड, तो बनेगा क्या, मेटाफॉस्फोरिक एसिड। चलो जरा इससे वाटर निकालो जरा, एच टू और ओ, तो बनेगा क्या, दो हाइड्रोजन निकल गए तो एक एच पी ओ थ्री, इसका नाम क्या है, मेटाफॉस्फोरिक एसिड। तो मेटा का मतलब होता है जब भी, भी कोई ऑक्सी एसिड और एक ऑक्सी एसिड लें, उसको हीट कर दें तो बना हुआ एसिड क्या होता है, मेटा। तो फास्फोरिक एसिड है तो मेटाफॉस्फोरिक एसिड, ऐसे यहाँ पर बोरिक एसिड है तो मेटाबोरिक एसिड बनेगा, फिर उसको हीट कर दोगे तो वो फिर क्या बन जाएगा, ऑक्साइड, तो बोरिक ऑक्साइड। तो यहाँ पर जेड क्या है, मेटाबोरिक एसिड। तो ये भी स्टेटमेंट सही है और ये भी स्टेटमेंट सही है। तो आंसर कौन हो जाएगा, fourth. Both statement one and statement two are correct. Next, चलो, the correct order of stability of plus one oxidation state of group thirteen. Group thirteen में दो ऑक्सीडेशन स्टेट मोस्ट कॉमन है, एक तो प्लस वन और एक प्लस थ्री, प्लस वन और प्लस थ्री, ये लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट और ये हायर ऑक्सीडेशन स्टेट। अगर बात करें ग्रुप थर्टीन की तो बोरान, ये है। तो अगर बात करें लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी, तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की stability top to bottom increase होती है। और अगर बात करें plus three higher oxidation state की स्टेबिलिटी, तो टॉप टू बॉटम डिक्रीज करती है। ये लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट के लिए और ये हायर ऑक्सीडेशन स्टेट के लिए। तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी टॉप टू बॉटम बढ़ती है। तो आंसर क्या हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर प्लस वन की बात की गई यानी लोअर की, तो बताओ top to bottom lower oxidation state, देखो जरा एल्युमिनियम से गैलियम, इंडियम, थैलियम, तो ये टॉप टू बॉटम की बात है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी लोअर की बढ़ेगी। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड। अब एक बात समझो, यहां से लेकर यहां तक की इन सब की ऑक्सीडेशन की बात करेंगे प्लस वन और प्लस थ्री, प्लस वन और प्लस थ्री, तो स्टेबल हायर ही होती है। स्टेबल कौन सी होगी, हायर। लेकिन जो लास्ट एलिमेंट है इसकी स्टेबल कौन सी हो जाती है, लोअर। प्लस वन ज़्यादा स्टेबल होती है प्लस थ्री से। इसका रीजन क्या बताएंगे, इनर्ट पेयर इफेक्ट। क्लियर है? चलो नेक्स्ट, चलो the stability of di halide of group 14। तो ग्रुप 14 के डाई हैलाइड की स्टेबिलिटी का ऑर्डर हमें बताना है। तो बताओ ग्रुप 14 की दो ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू और प्लस फोर। तो बताओ जब डाई हैलाइड है तो यहां पर ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो जाएगा, प्लस टू। तो क्या ये लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट है, और अभी हमने बताया लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी टॉप टू बॉटम बढ़ती है। तो बताओ क्या हो जाएगा, increases down the group. Clear है? Next, semi permeable membrane. Semi permeable membrane के लिए क्या स्टेटमेंट सही है? तो पहले सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन देखें। अगर ये एसपीएम सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है तो इधर से केवल और केवल सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से कौन पास होंगे, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल, और किस कौन पास नहीं होंगे, सॉल्यूट। सॉल्यूट सॉल्यूट मॉलिक्यूल का जो मूवमेंट है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से नहीं होगा। किसका होगा, केवल सॉल्वेंट का होगा, सॉल्यूट का नहीं होगा। तो बताओ यहां पर लिखा है फोर्थ स्टेटमेंट, देखो जरा, allow the solvent molecule to pass through, pass through solvent molecule pass through but block the passage of the solute molecule. तो सॉल्यूट मॉलिक्यूल पास नहीं होंगे। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, fourth. Next, चलो, which one of the following pair will not form an ideal solution? कौन सा पेयर आइडियल सोल्यूशन फॉर्म नहीं करता है? अच्छा, आइडियल सोल्यूशन कैसे पहचानोगे? अगर नेचर सेम है तो वो क्या होंगे? आइडियल सोल्यूशन, और अगर नेचर सेम नहीं है तो क्या होंगे वो? नॉन आइडियल। देखो जरा, बेंजीन टॉलुइन दोनों ही की नेचर क्या है? सेम है, दोनों ही एरोमेटिक हैं, तो ये क्या होंगे? आइडियल। 2 मिथाइल प्रोपेनॉल, 2 प्रोपेनॉल, ये भी अल्कोहल, ये भी अल्कोहल, ये भी क्या होगा? आइडियल। एथिलीन ब्रोमाइड और प्रोपाइलीन ब्रोमाइड, तो ये भी अल्काइल हैलाइड है, ये भी अल्काइल हैलाइड है, तो ये भी क्या होंगे? आइडियल। यहां देखो जरा, क्लोरोफॉर्म एंड एसीटोन, क्लोरोफॉर्म और एसीटोन ये कीटोन है और ये अल्काइल हैलाइड है, तो बताओ क्या यहां पर दोनों की नेचर डिफरेंट है, तो ये क्या होंगे? Non ideal solution, non ideal solution. अब बताओ जरा, नॉन आइडियल सोल्यूशन दो प्रकार के होते हैं, पॉजिटिव डेविएशन और निगेटिव डेविएशन। तो बताओ कौन सा डेविएशन शो करेगा, क्लोरोफॉर्म और एसीटोन? कमेंट करके बताओ जरा कौन सा डेविएशन शो करेगा। तो ध्यान दो, यहां पर क्लोरोफॉर्म होता है C H C L three और एसीटोन होता है C H three C O C H three. अब यहां पर देखो जरा, ये क्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव है, तो ये इलेक्ट्रॉन खींचेंगे तो यहां पर क्या चार्ज आ जाएगा? प्लस। अब जब यहां पर कमी ज़्यादा हो जाएगी प्लस, तो यहां पर प्लस चार्ज बढ़ता रहेगा। तो बताओ ये अपनी कमी को कम दूर करने के लिए बताओ हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन खींचेगा, तो बताओ यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। तो डेल पॉजिटिव यहाँ पर और ये क्या डेल निगेटिव, तो इनके बीच में हो जाएगी हाइड्रोजन बॉन्डिंग। हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने की वजह से ये क्या शो करेगा? निगेटिव डेविएशन। तो क्लोरोफॉर्म और एसीटोन क्या शो करते हैं? निगेटिव डेविएशन। ठीक है, चलो तो आंसर कौन हो जाएगा? सेकंड। नेक्स्ट 82, स्टेटमेंट 1, द बोरान 10, बोरान के दो आइसोटोप होते हैं, बोरान 10 एंड बोरान 11। तो बोरान 10 के लिए बात है, तो boron 10 isotope has high ability to absorb neutron, तो ये न्यूट्रॉन को एब्जॉर्ब करने की प्रॉपर्टी इसमें बहुत पाई जाती है, तो स्टेटमेंट सही है। Statement 2, on a weight to weight basis the electrical conductivity of aluminium is twice that of copper, मतलब कॉपर की तुलना में एल्युमिनियम की कंडक्टिविटी, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी क्या होती है? डबल, ये सही है। अगर हम बात करें कॉपर, एल्युमिनियम और सिल्वर, इसमें इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी सबसे ज़्यादा किसकी होगी? सिल्वर की, तो ये ऑर्डर होगा इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की। तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी सबसे ज़्यादा किसकी होती है? सिल्वर की, फिर एल्युमिनियम की, फिर कॉपर की। अगर यहाँ पर बोल दिया जाए रजिस्टिविटी रो, तो रजिस्टिविटी किसका ज़्यादा होगा? तो conductivity inverse proportional to, inversely proportional to क्या होता है? Conductivity inversely proportional to resistivity. तो कंडक्टिविटी अगर जिसकी ज़्यादा है तो उसकी रजिस्टिविटी क्या होगी? कम। तो सबसे लो रजिस्टिविटी किसकी होगी? सिल्वर की। क्लियर है? नेक्स्ट, तो इसमें आंसर कौन सा हो जाएगा? ये भी स्टेटमेंट सही और ये भी। तो देखो जरा, both statement one and statement two are correct. तो आंसर कौन सा हो जाएगा? फोर्थ। नेक्स्ट, चलो, a solution of pair of volatile liquid A and B will show positive deviation. तो यहाँ पर शो क्या कर रहा है? पॉजिटिव डेविएशन। मान लो ये सोल्यूशन है ए का और ये सोल्यूशन है बी का, प्योर, ये अभी प्योर ए है और ये प्योर बी है। अब हमने क्या बना दिया इनका सोल्यूशन, इसमें ए है और बी है। तो देखो जरा, और ये जो डेविएशन है कैसा शो कर रहा है डेविएशन? पॉजिटिव डेविएशन। तो इसके लिए पूछ रहा है, स्टेटमेंट दिया हुआ है कौन कौन से सही है। तो ध्यान दो, अगर पॉजिटिव डेविएशन हुआ है तो वेपर प्रेशर प्योर वालों से क्या हो जाएगा? ज़्यादा, यानी कि कुल मिला के P इक्वल टू, अगर P equal to P naught A X A अगर है, यानी ये राउल्ट लॉ को फॉलो कर रहा है, तो राउल्ट लॉ को फॉलो करेगा तो ये आइडियल सोल्यूशन है। देखो जरा, अच्छा ठीक है, राउल्ट लॉ को फॉलो करेगा तो ये क्या होगा? आइडियल सोल्यूशन। अब यहाँ पर मैंने बताया कि अगर आइडियल सोल्यूशन ये पॉजिटिव डेविएशन है तो वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। तो बताओ ये वेपर प्रेशर क्या होना चाहिए? इंक्रीज, मतलब इससे क्या हो जाएगा? ज़्यादा, तो ये क्या हो जाएगा? पॉजिटिव डेविएशन। तो क्या यहीं पर लिखा हुआ है P A equal to P A greater than X A P A naught, और पी बी भी क्या हो जाएगा? उसकी कंपेरिजन में बढ़ जाएगा, P B naught into X B. तो ये स्टेटमेंट सही है। तो कुल मिला के पॉजिटिव डेविएशन में वेपर प्रेशर बढ़ जाता है और निगेटिव डेविएशन में वेपर प्रेशर घट जाता है। अगर इक्वल आ जाए तो वो क्या होगा? आइडियल सोल्यूशन। चलो, the intermolecular force of A A और बी बी ज़्यादा होंगे ए बी से, यानी कि इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पहले ज़्यादा थे, बाद में क्या हो गए? कम, तभी तो वेपर प्रेशर बढ़ जाएगी। यानी कि पहले intermolecular force of attraction A A में ज़्यादा थे और बी बी में ज़्यादा थे, लेकिन जब इन दोनों को मिला दिया जाएगा तो ए और बी के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। तो ये स्टेटमेंट सही है। और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अगर कम हो जाएगा तो वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा, इसीलिए वेपर प्रेशर पहले से कंपेरिजन में बढ़ गई। तो ये भी सही और ये भी सही।
चलो, delta H mixing is positive, तो आइडियल जो पॉजिटिव डेविएशन है उसमें डेल्टा एच मिक्सिंग क्या होता है, पॉजिटिव, और डेल्टा वी मिक्सिंग क्या होता है, पॉजिटिव। मतलब डेल्टा वी मिक्सिंग पॉजिटिव का मतलब क्या है, अगर हमने ए टेन एम एल लिया और बी भी टेन एम एल, तो जो सोल्यूशन बनेगा वो ट्वेंटी एम एल से थोड़ा सा ज़्यादा होगा, इसीलिए क्या वॉल्यूम मिक्सिंग का क्या हो गया, ज़्यादा, इसीलिए डेल्टा वी मिक्सिंग क्या है, पॉजिटिव। ऐसे ही डेल्टा एच मिक्सिंग पॉजिटिव का मतलब ये क्या है, इंडोथर्मिक, इंडोथर्मिक, ठीक है। अब देखो ये इंडोथर्मिक क्यों है, क्योंकि मान लो पहले ए, ए के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था, और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या था, ज़्यादा, लेकिन अब यहाँ पर जब मिक्सचर कर दोगे तो ए के बीच में क्या आ जाएगा, बी, और ए और बी के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है, कम है, तो force of force of attraction कम है, तो पहले मजबूत बॉन्ड थे और अब क्या बन गए, वीक बॉन्ड। तो बताओ क्या एनर्जी यहाँ पर एब्जॉर्ब होगी, तो इंडोथर्मिक प्रोसेस नेट में होना चाहिए, ठीक है। तो आंसर कौन सा, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, तो ऑल ऑफ दीज। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो which of the following pair of solution is isotonic. आई कौन से मिक्सचर होंगे जो आइसोटोनिक होंगे, ये एक सोल्यूशन है और एक ये सोल्यूशन है, तो इसका कौन सा पार्ट होगा जो आइसोटोनिक होगा। आइसोटोनिक के लिए हम लोग क्या देखते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर दोनों का क्या होना चाहिए, इक्वल, यानी पाई वन इक्वल टू क्या होना चाहिए, पाई टू, ये कंडीशन हो गई। अब पाई होता है I into C into R T, I into C into R T. तो बताओ पाई वन है तो I one C one R T, I two C two R T, R T T से कट जाएगा, तो कुल मिला के I one C one equal to I two C two. तो यहाँ पर आई क्या है, वांट ऑफ फैक्टर, सी क्या है, कंसंट्रेशन, और वो भी कौन सी कंसंट्रेशन, मोलैरिटी वाली। लेकिन यहाँ पर देखो जरा परसेंटेज ही है, मोलैरिटी तो दिया नहीं, तो हमें परसेंटेज से क्या बनाना पड़ेगा, मोलैरिटी। तो देखो जरा मोलैरिटी को और परसेंटेज में क्या रिलेशन होता है, मोलैरिटी होता है percentage weight by weight into D into ten upon में मॉलिकुलर वेट ऑफ सॉल्यूट। एक फार्मूला और, molarity equal to percentage weight by volume into ten upon में मॉलिकुलर वेट ऑफ सॉल्यूट।
ठीक है, यहां पर देखो जरा, यहां किसी में डेंसिटी तो दी नहीं, तो बताओ ये डेंसिटी तो दी नहीं, अगर यहाँ डेंसिटी होता तो इसको क्या मानते, परसेंटेज वेट बाई वेट, लेकिन यहाँ डेंसिटी नहीं दी हुई है तो हमें फार्मूला कौन सा यूज करना है, ये, और क्या मानेंगे, परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम, यानी ये जो परसेंटेज दी है इसमें हमें क्या मानना है, परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम मानना है। तो बताओ अगर मोलरिटी हमें यहाँ पर पता चल जाए और यहाँ पर सभी urea glucose, urea glucose, urea glucose, sucrose और ग्लूकोज नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, और नॉन इलेक्ट्रोलाइट के लिए I इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन, तो यहाँ भी वन, यहाँ भी वन, यानी कुल मिला के हमें देखना है सी वन बराबर सी टू, यानी जिसमें दोनों की मोलरिटी बराबर होगी वही आइसोटोनिक होगा। तो बताओ मोलरिटी देखें यहाँ पर परसेंटेज अगर पहले की, पहले की तुलना करें तो ये सिक्स परसेंट, ये भी सिक्स परसेंट, तो क्या परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम यहाँ पर सेम कर दिया, टेन दोनों के लिए फिक्स। तो बताओ मोलरिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या हो गया, मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट, यानी मॉलिक्यूलर वेट जिसका ज़्यादा उसकी मोलरिटी कम। अब ध्यान दो ये कितना सिक्स परसेंट है, ये भी सिक्स परसेंट, और यहाँ पर यूरिया का सिक्सटी होता है और ग्लूकोज का होता है वन एट्टी, तो मॉलिक्यूलर वेट बढ़ गया थ्री टाइम्स। तो बताओ अगर मॉलिक्यूलर वेट बढ़ गया थ्री टाइम्स तो ये अगर मोलरिटी एम होगी और मॉलिक्यूलर वेट बढ़ जाएगा तो मोलरिटी घट जाएगी, यानी ये क्या हो जाएगा एम बाई थ्री। क्लियर है? अगर ये एम है तो ये क्या हो जाएगा एम बाई थ्री। यहाँ पर देखो जरा percentage weight by volume same कर दिया, percentage weight by volume same कर दिया, तो बताओ इनवर्सली प्रोपोर्शनल मॉलिक्यूलर वेट, यहाँ भी यूरिया का क्या है, अगर हम इसकी कंसंट्रेशन को एम मान लें और मॉलिक्यूलर वेट कितना बढ़ गया थ्री टाइम्स, तो बताओ ये क्या हो जाएगा एम बाई थ्री। क्लियर है? अब यहां पर देखो परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम कितना बढ़ गया थ्री टाइम्स, यानी percentage weight by volume three times बढ़ गया, ठीक। और मॉलिक्यूलर वेट कितना बढ़ गया सिक्सटी से वन एट्टी हो गया, तो बताओ ये भी थ्री टाइम्स, तो ये भी थ्री टाइम्स बढ़ा, ये भी थ्री टाइम्स बढ़ा, तो बताओ मोलरिटी क्या हो जाएगी बराबर, यानी इसकी मोलरिटी अगर एम है तो इसकी भी मोलरिटी क्या हो जाएगी एम, तो आंसर कौन सा हो जाएगा थर्ड। क्लियर है? ठीक है, चलो समझ में आया क्वेश्चन। नेक्स्ट, चलो यहां पर the relation between osmotic pressure, osmotic pressure यहां पर दिए हुए हैं P one, P two, P three, इनकी हमें कंपेयर करना है। तो ऑस्मोटिक प्रेशर हम लोग पाई ले रहे हैं, चलो पाई इक्वल टू क्या होता है आई सी आर टी। चलो यहां पर टेम्परेचर सभी के लिए क्या है फिक्स है, तो हमने इसको हटा दिया। गैस कांस्टेंट सभी के लिए फिक्स है, और सी यहाँ पर क्या होगा, कंसंट्रेशन, और आई, अब देखो नॉन वोलेटाइल ये क्या है, यूरिया, सुक्रोज और ग्लूकोज, ये नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, इनके लिए आई क्या होगा 1, तो ये भी फिक्स हो गया, तो यानी कि कुल मिला के pi directly proportional to concentration. तो जिसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा उसका ऑस्मोटिक प्रेशर ज़्यादा। तो ध्यान दो यहाँ पर, अब कंसंट्रेशन का फार्मूला लिखो। कंसंट्रेशन, ये कंसंट्रेशन का मतलब होता है यहाँ पर मोलैरिटी, तो मोलैरिटी इक्वल टू क्या होता है, moles of solute N solute upon में volume of solution in litre. अगर एन सॉल्यूट को अगर लिखें तो वेट अपान में मोलर मास सॉल्यूट का इनटू वॉल्यूम अगर एम एल में है तो ऊपर क्या हो जाएगा 1000। ठीक, अब देखो जरा यहां पर सभी में वेट 10 ग्राम, 10 ग्राम और इसमें भी 10 ग्राम, तो बताओ क्या वेट बराबर कर दिया, 1000 दो सभी के लिए सेम, वॉल्यूम एम एल में सभी के लिए क्या है 250 एम एल, तो कुल मिला के यहाँ पर आ गया कि inversely proportional to molecular weight, यानी कि कंसंट्रेशन इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या हो गया, मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट। जिसका मॉलिक्यूलर वेट कम उसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा, और जिसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा उसका ऑस्मोटिक प्रेशर ज़्यादा। क्लियर है? अब बताओ यहां पर मॉलिक्यूलर वेट किसका कम है, ग्लूकोज 180, यूरिया 60 और सुक्रोज 342। तो बताओ यहां पर सबसे लो मॉलिक्यूलर वेट किसका है, यूरिया का, तो सबसे ज़्यादा ऑस्मोटिक प्रेशर यूरिया का यानी P2, तो P2 सबसे ज़्यादा होगा, यहाँ पर है, यहाँ P1 ज़्यादा है, P3 ज़्यादा है, P2 यहाँ दो जगह P2 ज़्यादा है। फिर इसके बाद ग्लूकोज का 180, तो बताओ ये क्या है P1, तो इसके बाद क्या आएगा P1, फिर सबसे पीछे कौन सा P3, तो आंसर कौन सा हो जाएगा थर्ड। क्लियर है? नेक्स्ट चलो, lowering in vapour pressure is highest for, मतलब इसमें वेपर प्रेशर लोअरिंग किसमें होगी। मान लो हमने वेपर प्रेशर कुछ मान लिया पहले 760, ठीक है, जितना सॉल्यूट मिलाओगे उतना वेपर प्रेशर घटेगा, और सॉल्यूट मिलाओगे और वेपर प्रेशर घटेगा, और सॉल्यूट मिलाओगे और वेपर प्रेशर घटेगा। तो यानी लोअरिंग इन वेपर प्रेशर किस बात पर डिपेंड कर रहा है, जिसमें ज़्यादा सॉल्यूट पार्टिकल होंगे उसका लोअरिंग ज़्यादा होगी। क्लियर है? अब अगर देखो इसमें सॉल्यूट पार्टिकल, यहाँ पर सब में मोलैलिटी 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 मोलैलिटी, यहाँ पर कंसंट्रेशन दी हुई है। ये यूरिया का वांट हाफ फैक्टर 1, ग्लूकोज का वांट हाफ फैक्टर 1, इसका वांट हाफ फैक्टर एम जी, अगर M G S O four को ब्रेक करें तो बताओ क्या है, M G plus two M G plus two plus S O four minus two. तो बताओ कितने आयन मिले यहाँ पर, दो। तो इसका वांट हॉफ फैक्टर क्या हो जाएगा, दो। यहाँ पर अगर बात करें एक बेरियम प्लस टू और दो सी एल माइनस, तो इसका वांट हॉफ फैक्टर कितना हो जाएगा, थ्री। तो वांट हॉफ फैक्टर दो, यहाँ तीन। अब देखो जरा, जिसके पार्टिकल्स ज्यादा यानी I into C, lowering in vapour pressure, यानी ये कोलिगेटिव प्रॉपर्टी। अब कोलिगेटिव प्रॉपर्टी वैसे तो lowering in vapour pressure, relative lowering in vapour pressure colligative property होती है, ठीक है। हम लोग यहाँ पर दे रहे हैं लोअरिंग इन वेपर प्रेशर, तो lowering in vapour pressure directly proportional क्या होगा, आई इंटू सी। जिसका आई इंटू सी ज्यादा होगा उसकी लोअरिंग इन वेपर प्रेशर क्या होगी, ज्यादा। चलो यहाँ पर आई इंटू सी करें, point two into one, point one into one, और इसका क्या हो जाएगा, पॉइंट वन इंटू टू और पॉइंट वन इंटू थ्री। तो बताओ क्या सबसे ज़्यादा पॉइंट थ्री हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा पॉइंट टू, और ये कितना हो जाएगा पॉइंट वन, और ये हो जाएगा पॉइंट टू। तो सबसे ज़्यादा वैल्यू पॉइंट थ्री आई। तो बताओ क्या आई इंटू सी इसका सबसे ज़्यादा, तो लोअरिंग इन वेपर प्रेशर सबसे ज़्यादा किसका होगा, फोर्थ का। क्लियर है। नेक्स्ट चलो, molal depression constant for water, यानी ये के एफ दिया हुआ है, ठीक। The freezing point of point five, point zero five molal, यानी मोलैलिटी कितनी है, zero point zero five molal. A non electrolyte, यानी इसके नॉन इलेक्ट्रोलाइट का मतलब वांट हॉफ फैक्टर कितना, वन इन वाटर। तो इसमें पूछ रहा है फ्रीजिंग पॉइंट कितना होगा। तो देखो जरा, अगर मान लो प्योर वाटर होता तो फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता, जीरो, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता फ्रीजिंग पॉइंट। अब अगर देखो जरा, अगर इसमें सॉल्यूट ऐड करते हो तो फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता जाएगा, घटता जाएगा। अभी मान लो सॉल्यूट कम ऐड किया तो फ्रीजिंग पॉइंट इतना हो गया, अगर ज़्यादा ऐड करोगे तो फ्रीजिंग पॉइंट और कम हो जाएगा। क्लियर है। और हमें पूछ रहा है यहाँ पर फ्रीजिंग पॉइंट कितना हो जाएगा। तो बताओ ये अगर बात करें इसकी, तो जितना घट जाएगा उसी को क्या बोलते हैं, डेल्टा टी एफ। ठीक है। और पूछा जाए कि कितना घट गया तो ये डेल्टा टी एफ है, लेकिन पूछा जाए कि फ्रीजिंग पॉइंट कितना हो जाएगा तो फ्रीजिंग पॉइंट हो जाएगा minus delta T F, minus delta T F, क्योंकि जीरो से निगेटिव नीचे जाओगे तो क्या निगेटिव में आएगा ना फ्रीजिंग पॉइंट। ठीक है, पहले जीरो डिग्री सेंटीग्रेड था, अब, अब निगेटिव में आएगा। चलो तो हम लोग डेल्टा टी एफ निकाल लें, तो delta T F equal to होता है I into K F into molality. Delta T F होगा I into K F into molality.
डेल्टा टी एफ होगा I into K F into molality, और आई यहाँ पर क्या है वन, वन, के एफ यहाँ पर कितना है 1.86 और मोलैलिटी कितनी है 0.05, और इसको सॉल्व करोगे तो आएगा कितना zero point zero point zero nine three, zero point zero nine three degree centigrade. तो ये तो आया डी, डेल्टा टी एफ, लेकिन हमें पूछ रहा है क्या फ्रीजिंग पॉइंट, तो बताओ क्या इतनी वैल्यू निगेटिव में लिख दें तो आंसर कौन सा हो जाएगा zero point zero nine three minus में। क्लियर है? तो फ्रीजिंग पॉइंट समझ में आ गया। चलो next, element of group 14। तो ग्रुप 14 कौन कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट से शो करता है? तो group 14 plus two and plus four oxidation state show करता है। तो बताओ exhibit oxidation state plus two and plus four. Second, next, the structure of diborane. ध्यान से देखो जरा डाइबोरेन, डाइबोरेन होता है बी टू एच सिक्स। चलो ये देखो जरा डाइबोरेन की स्ट्रक्चर है बी टू एच सिक्स, कितने एच हैं सिक्स। ये वाला जो बॉन्ड होता है इसको बोलते हैं बनाना बॉन्ड। क्या बोलते हैं? बनाना बॉन्ड। और ये होता है थ्री सेंटर, क्योंकि देखो जरा ये बॉन्ड पूरा एक है। तो बताओ क्या यहाँ पर एक बोरान, एक हाइड्रोजन, एक बोरान, तो बताओ क्या ये थ्री सेंटर्ड, और यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? दो इलेक्ट्रॉन, और दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ से लेकर यहाँ तक घूमते फिरते रहते हैं। तो कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? दो, और सेंटर कितने हैं? तीन। तो three centre two electron bond, तो three centre two electron bond दो हैं, तो three centre two electron bond कितने हैं? दो। अब ये बताओ ये यहाँ पर कितने सेंटर? दो, और इनके बीच इलेक्ट्रॉन कितने? दो। तो three, two centre two electron bond, two centre two electron bond कितने हैं? चार। तो four two centre two electron bond होंगे। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट। अब ध्यान रखना इनको बोलते हैं टर्मिनल हाइड्रोजन और इनको बोलते हैं ब्रिज, ठीक है, और या बोलो बनाना बॉन्ड, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाले जो बनाना बॉन्ड होते हैं, ये जो चार हाइड्रोजन और दो बोरान जिस प्लेन पे होते हैं उसके क्या होते हैं? परपेंडिकुलर। ये अबव द प्लेन तो ये बिलो द प्लेन, तो ये दो हाइड्रोजन परपेंडिकुलर द प्लेन और ये चार हाइड्रोजन सेम प्लेन पे, जिसमें बोरान ये दोनों होंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट, Boric acid, boric acid polymeric, polymeric form में एग्जिस्ट करता है, क्यों? तो देखो जरा, ये हो गया अपना बोरिक एसिड, ठीक। अब बोरिक एसिड में देखो ध्यान से, ये फोन का हाइड्रोजन है, फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, इनसे जुड़ा हुआ हाइड्रोजन क्या करता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो देखो फोन का हाइड्रोजन, फोन का हाइड्रोजन और फोन का हाइड्रोजन, तो बताओ क्या ये दूसरे बोरिक एसिड से और ये इधर और ये इधर, तो क्या ये बोरिक एसिड से लगातार जुड़ता जाएगा? तो कौन सी हाइड्रोजन बॉन्डिंग है यहाँ पर, इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से ये बोरिक एसिड क्या करता जाएगा, पॉलीमेरिक फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। तो रीजन क्या बताओगे, the presence of hydrogen bonds, इसलिए ये पॉलीमेरिक फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। क्लियर है? चलो, गुड इवनिंग उपेन सर। चलो next, Born Haber cycle can be used to estimate. क्या एस्टिमेशन करने के लिए हम लोग बॉर्न हैबर साइकिल का यूज करते हैं? तो चलो बॉर्न हैबर साइकिल थोड़ा समझते हैं। जैसे हम लोगों ने फॉर्म किया NaCl सॉलिड, हमें ये फॉर्म करना है NaCl सॉलिड, तो हमें चाहिए Na प्लस गैस और Cl माइनस गैस, और ये जब दोनों जुड़ेंगे तो गैसियस कैटायन और गैसियस एनायन मिलते हैं और बनते हैं NaCl सॉलिड। तो यहाँ पर एक एनर्जी रिलीज होती है जिसको क्या बोलते हैं, लैटिस एनर्जी। क्लियर है? तो एक एनर्जी यहाँ पर समझ में आ गई। लेकिन जो सोडियम है नेचर में किसके पाया जाता है, सोडियम सॉलिड के रूप में। तो पहले ये सोडियम गैस बनाएँ तो यहाँ पर एक एनर्जी देनी पड़ेगी, सब्लिमेशन एनर्जी। अब ये सोडियम गैस से क्या ये Na प्लस गैस, तो यहाँ पर एक एनर्जी देनी पड़ेगी, आयनाइजेशन एनर्जी। क्लियर है? अब यहाँ पर देखो Cl माइनस हमें चाहिए, तो क्या Cl Cl2 के रूप में होता है, Cl2 गैस। तो बताओ क्या Cl2 गैस मॉलिक्यूल है, तो इसके पहले बॉन्ड तोड़ने पड़ेंगे, तो हमें देना पड़ेगा बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, और यहाँ पर बन जाएगी दो Cl। तो लेकिन हमें क्या चाहिए यहाँ पर, एक Cl। तो बताओ क्या हमें यहाँ पर हाफ Cl2 लेना पड़ेगा, इसलिए ये हाफ बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर Cl से Cl माइनस, तो यहाँ पर हमें देना पड़ेगा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। ये क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। तो कुल मिला के हम लोग इससे क्या-क्या डिस्कस कर सकते हैं, लैटिस एनर्जी कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, यहाँ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का कोई मतलब नहीं है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ, बोथ वन एंड टू। तो देखो जरा लैटिस एनर्जी कर सकते हैं, आयनाइजेशन, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, सब्लिमेशन और बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी। ठीक है, चलो नेक्स्ट।
यहाँ देखो जरा, यहाँ पर आईयूपीएसी नेम लिखना है। तो आईयूपीएसी जब नेम लिखना होगा तो सबसे पहले हमें लिखना हो, देखना होगा कि longest carbon chain, longest carbon chain में होना चाहिए मेन फंक्शन ग्रुप होना चाहिए और मल्टीपल बॉन्ड होना चाहिए। तो मेन फंक्शन ग्रुप अपना क्या है, एस्टर है, और यहाँ पर मल्टीपल बॉन्ड, तो मेन कार्बन चेन में अपने ये होना चाहिए। अब बताओ तो मेन कार्बन चेन ये हो गई। अब मेन कार्बन चेन में नंबरिंग करेंगे तो इधर से हम नंबरिंग करेंगे क्योंकि मेन फंक्शन ग्रुप नज़दीक है, तो वन टू थ्री फोर फाइव। अब देखो जरा एस्टर की जब नेम लिखते हैं तो सबसे पहले हमें इसका नाम लिखना होता है, जो एस्टर के ओ से जुड़ा होगा उसका नाम लिखेंगे। तो नाम सबसे पहले किसका, इथाइल, तो यहाँ पर इथाइल दो जगह है। इसके बाद इथाइल के बाद यहाँ और कोई सब्स्टिट्यूएंट है नहीं, तो बताओ क्या, पेंट, एथाइल पेंट, और दो पर मल्टीपल बॉन्ड है, टू इन और वन ओ एट, वन पर एस्टर है, तो नाम क्या हो जाएगा, ethyl pent two ene one O eight. तो आंसर कौन सा है, सेकंड। चलो next, which is not act as electrophile, कौन इलेक्ट्रोफाइल की तरह यूज नहीं होता है। तो नाइट जो एन ओ टू प्लस है ये तो नाइट्रेशन में बहुत ज़्यादा यूज होता है। नाइट्रेशन में नाइट्रेटिंग मिक्सचर लेते हैं, नाइट्रेटिंग मिक्सचर आपस में रिएक्ट करके क्या बनाते हैं, एन ओ टू प्लस। तो नाइट्रेशन में इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, एन ओ टू प्लस, तो ये तो इलेक्ट्रोफाइल है, हमें छांटना है कौन नहीं है। नॉट एक्ट एज, ये तो इलेक्ट्रोफाइल है। ये भी देखो जरा, इलेक्ट्रोफाइल उन, उनको बोलते हैं जिनके पास ऑक्टेट इनकम्प्लीट हो, ठीक है। तो यहां पर देखो जरा सी एच थ्री एन, तो बताओ दो, दो चार और यहां पर दो छः, तो नाइट्रोजन के पास छः हैं, तो ऑक्टेट इनकम्प्लीट, तो ये भी इलेक्ट्रोफाइल है। कार डाइक्लोरोकार्बिन ये भी इलेक्ट्रोफाइल होता है क्योंकि इसके पास भी कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, छः, क्योंकि दो बॉन्ड हैं तो चार और ये दो छः, तो यहाँ पर भी सिक्स इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर भी सिक्स इलेक्ट्रॉन। यहाँ पर देखो जरा एन एच फोर प्लस में, अगर एन एच फोर प्लस की बात करें तो पहले हमने बनाया अमोनिया, तो अमोनिया के पास एक लोन पेयर है, और एक हमने बनाया यहाँ पर एच प्लस, एच प्लस के पास दो इलेक्ट्रॉन होने चाहिए और यहाँ पर मतलब कुल मिला के एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो यही दोनों इलेक्ट्रॉन इसको दे देता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड से। तो ये जो कमी है इसकी तो कंप्लीट हो गई, तो हम लोग इसको लिखते हैं एन एच फोर प्लस। क्लियर है? तो बताओ क्या इसका नाइट्रोजन का ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, एट इलेक्ट्रॉन स्पीसीज। तो बताओ क्या ये इलेक्ट्रॉन लेना चाहेगा, और नाइट्रोजन पांच बॉन्ड कभी नहीं बना सकता, तो मैक्सिमम कितने, चार। तो बताओ इलेक्ट्रोफाइल कौन नहीं है, अमोनियम। ऐसे ही अगर तुम्हें पूछा जाए एच थ्री ओ प्लस, तो ये भी इलेक्ट्रोफाइल नहीं है। क्लियर है? और तुम्हें पूछा जाए एन ए प्लस, ये भी इलेक्ट्रोफाइल नहीं हो सकता। एम जी प्लस टू, यह भी इलेक्ट्रोफाइल नहीं होगा। क्लियर है? इनका ऑक्टेट कंप्लीट, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट। नेक्स्ट, चलो यहां पर देखो जरा, strength of 15 volume H two O two solution. तो स्ट्रेंथ पूछ रहा है, स्ट्रेंथ कौन सी, ग्राम पर लीटर। तो जो स्ट्रेंथ होता है एस, वो होता है normality into equivalent weight. S equal to होता है एन इंटू ई। और जो नॉर्मेलिटी होती है एच टू ओ टू के लिए वो होता है एक्स अपान में 5.6। एन नॉर्मेलिटी इक्वल टू होता है एक्स अपान में 5.6। और एक्स यहां पर क्या है, वॉल्यूम स्ट्रेंथ। क्या है, वॉल्यूम स्ट्रेंथ। क्लियर है? तो एक्स है यहाँ पर वॉल्यूम स्ट्रेंथ। तो चलो यहां पर रखिए जरा, एस इक्वल टू एन की जगह हमने क्या रख दिया, एक्स अपान में, और एक्स यहां पर वॉल्यूम स्ट्रेंथ कितनी दी है, 15, तो 15 अपान में 5.6 इंटू इक्विवेलेंट वेट। अब देखो जरा, इक्विवेलेंट वेट होता है मोलर मास, और एच टू ओ टू का मोलर मास कितना होगा, सोलह दूनी बत्तीस, दो चौंतीस, तो मॉलिक्यूलर वेट चौंतीस अपान में वैलेंसी फैक्टर इसका एच टू ओ टू का कितना होगा, दो, तो वैलेंसी फैक्टर दो, यानी कुल मिला के कितना, सत्रह। अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, एस आ जाएगा ग्राम पर लीटर कंसंट्रेशन। तो ग्राम पर लीटर कंसंट्रेशन को क्या बोलते हैं, स्ट्रेंथ। तो यहाँ पर आंसर सॉल्व करके आएगा 55 के आसपास। तो आंसर तो 55 ही दिया हुआ है, लेकिन 55 पॉइंट्स में कुछ आएगा, ठीक है। चलो तो आंसर हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट, अब देखो जरा, the charge in coulomb on 1 gram gram ion of nitride. अब ध्यान दो, नाइट्राइड में समझो क्या है, नाइट्राइड एन माइनस थ्री, तो नाइट्रोजन के पास तीन इलेक्ट्रॉन आ गए तो क्या बन गया, नाइट्राइड। क्लियर है? तो बताओ यहां पर तीन इलेक्ट्रॉन आ गए तो बताओ चार्ज कितना हो गया, तीन इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर। तो एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना, एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है one point six into ten to power minus nineteen coulomb. तो बताओ तीन इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना हो जाएगा, इंटू थ्री। तो कुल मिला के एक नाइट्राइड आयन पे इतना चार्ज, लेकिन यहां पर कितना दिया है, वन ग्राम आयन। अच्छा ध्यान रखो, ग्राम आयन, ग्राम आयन लिखा हो, ग्राम मॉलिक्यूल लिखा हो और ग्राम एटम लिखा हो, ये सब क्या हैं, मोल हैं।
ठीक है, तो gram ion, gram molecule, gram atom, अगर ये लिखा है तो इसका मतलब तुम्हें समझना है क्या दिया हुआ है, मोल। तो बताओ वन ग्राम आयन मतलब वन मोल दिया हुआ है। तो बताओ यहां पर एक नाइट्राइड पे कितना चार्ज, इतना कूलाम। तो बताओ वन मोल पर कितना, तो वन मोल का मतलब क्या होता है, Na। तो अगर Na का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आंसर हो जाएगा। और Na की वैल्यू हम रख दें कितना, Na की वैल्यू अगर रखें six point zero two twenty ten to the power twenty three, तो इसको अगर सॉल्व करेंगे तो आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। ठीक है, चलो नेक्स्ट, चलो the correct order of the basic character, correct order of the basic character is given oxide. अच्छा देखो जरा, अगर ये पीरियोडिक टेबल है, ठीक है, तो अगर बात करें left to right, left to right जाने पर एसिडिक करेक्टर बढ़ता है और बेसिक करेक्टर क्या होता है, घटता है। तो सबसे ज़्यादा बेसिक कौन हो गए, फर्स्ट ए, यानी ग्रुप नंबर वन, इसके ऑक्साइड सबसे ज़्यादा बेसिक होंगे। फिर इसके बाद सेकेंड ए के ऑक्साइड यानी ग्रुप नंबर टू के, फिर इसके बाद ऐसे लेफ्ट टू राइट घटेगी। तो बताओ सबसे ज़्यादा फर्स्ट ए, फिर सेकेंड ए, फिर पी ब्लॉक। क्लियर है? तो बेसिक करेक्टर सबसे ज़्यादा कौन होगा, एन ए टू ओ, फिर एम जी ओ, फिर S I O two. Clear है? Left to right basic character घटता है। नेक्स्ट, यहां देखो जरा, पूछ रहा है कि कौन सा डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन है। डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन का मतलब होता है जिस सेम एलिमेंट का ऑक्सीडेशन, सेम एलिमेंट का रिडक्शन। यहां पर देखो जरा, सी एल टू क्या है, जीरो, के बी आर में बी आर माइनस वन, यहां पर C L minus one, B R zero. तो देखो बी आर माइनस वन से जीरो यानी रिडक्शन, और सी एल जीरो से माइनस वन, तो जीरो से माइनस वन ये क्या होगा, रिडक्शन, और माइनस वन से जीरो ऑक्सीडेशन। तो ये क्या है, रेडॉक्स है, रेडॉक्स है, बट डिसप्रोपोर्शनेशन नहीं है, एलिमेंट क्या है, अलग अलग। यहां पर देखो जरा, सी एल टू क्या है, जीरो, सी एल ओ माइनस, तो सी एल का कितना होगा, प्लस वन, यहां सी एल का क्या होगा, माइनस वन। देखो जीरो से माइनस प्लस वन और जीरो से ही माइनस वन, तो क्या क्लोरीन का ऑक्सीडेशन भी हो रहा है, क्लोरीन का रिडक्शन, तो क्या ये डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन है, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड। यहां पर देखो जरा, कार्बन जीरो, तो सी ओ टू में क्या है, प्लस फोर, तो ये क्या हुआ, ऑक्सीडेशन। ऑक्सीजन जीरो, ऑक्सीजन या माइनस टू, ये क्या हो गया, रिडक्शन, तो ये रेडॉक्स रिएक्शन है बट डिसप्रोपोर्शनेशन नहीं। यहाँ iron zero, F E plus two, ये तो ऑक्सीडेशन हुआ। सी एल माइनस वन और एच यहाँ प्लस वन और यहाँ एच जीरो, तो क्या रिडक्शन है, तो ये भी रेडॉक्स रिएक्शन है, बट डिस्प्रपोर्शनेशन नहीं है। तो आंसर कौन सा हो गया, सेकंड। नेक्स्ट, चलो, the covalency of third period of p block element. तो कोवैलेंसी पहले समझें, कोवैलेंसी होता क्या है। जैसे फास्फोरस पी सी एल फाइव मैंने लिखा, ये पी सी एल फाइव है, तो किसी एलिमेंट के सराउंडिंग जितने एटम हो, बॉन्ड हो, किसी एलिमेंट के सराउंडिंग कितने, जितने बॉन्ड होंगे उससे जुड़े हुए, उसको क्या बोलेंगे, कोवैलेंसी। तो यहाँ पर फास्फोरस की कोवैलेंसी क्या हो गई, पाँच। पी एच थ्री में फास्फोरस की कोवैलेंसी कितनी हो गई, थ्री। क्लियर है। अब देखो जरा कोवैलेंसी किस बात पर निर्भर करेगी। अगर फास्फोरस का देखें तो थ्री एस टू और थ्री पी थ्री, फास्फोरस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो three S two three P three होगा। तो अगर इसकी बात करें एक दो तीन, यहां पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ग्राउंड स्टेट में कितने हैं, तीन। तो ग्राउंड स्टेट में कितने बॉन्ड बन सकते हैं, तीन। तो कोवैलेंसी उतनी होती है, यानी कोवैलेंट बॉन्ड, कोवैलेंट बॉन्ड उतने ही बन सकते हैं जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो। तो बताओ ग्राउंड स्टेट में कितने हैं, तीन, तो ग्राउंड स्टेट में बनेंगे तीन बॉन्ड। तो बताओ यहाँ पर पी एस थ्री बनना है, यानी कि ग्राउंड स्टेट में बनना होगा। तो बताओ ग्राउंड स्टेट में अनपेयर्ड तीन, तो कोवैलेंसी तीन। यहाँ पर बताओ फास्फोरस कितने बॉन्ड बना रहा है, पांच। तो बताओ ये इलेक्ट्रॉन आगे एक साइड हो जाएगा डी में, ठीक है। तो बताओ क्या यहाँ पर ये भी अनपेयर्ड और वो जो जाएगा वहां पर वो भी अनपेयर्ड, तो टोटल कितने हो गए, पांच। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, पांच। तो बताओ क्या बॉन्ड पांच बन सकते हैं। तो कुल मिला के एक्साइटेड स्टेट हो या ग्राउंड स्टेट में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे जितने, उतने ही कोवेलेंट बॉन्ड बनेंगे और उन्हीं को क्या बोलेंगे, कोवैलेंसी। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, fourth. The total number of unpaired electron in ground state as well as in excited state. Next, bond length of ethane, जरा देखो, ethane C H three C H three, इसके बाद ethene C H two double bond C H two, इसके बाद acetylene C H triple bond C H, इसके बाद है बेंजीन। ठीक, अब पूछ रहा है बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर। अब बॉन्ड लेंथ इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है बॉन्ड ऑर्डर। यहां बॉन्ड ऑर्डर कितना है, वन, यहां बॉन्ड ऑर्डर टू और यहां bond order three, carbon carbon bond की, और यहां कार्बन कार्बन बॉन्ड की बॉन्ड ऑर्डर है 1.5। तो बेंजीन में कार्बन कार्बन बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है? 1.5। किसकी वजह से? रेजोनेंस की वजह से, ठीक है। तो रेजोनेंस की वजह से बॉन्ड ऑर्डर 1.5। तो बताओ बॉन्ड लेंथ किसकी ज़्यादा होगी? जिसका बॉन्ड ऑर्डर कम होगा। तो सबसे बॉन्ड ऑर्डर कम किसका है? ईथेन का। तो बताओ फर्स्ट सबसे आगे आएगा, तो यहाँ फर्स्ट तो सबसे आगे। इसके बाद बॉन्ड ऑर्डर 1.5, तो बताओ बेंजीन आएगा। अब बेंजीन यहाँ 4 नंबर पे लिखा हुआ है, तो आंसर कौन सा? तो सबसे आगे फर्स्ट, फिर फोर्थ, ठीक है। फिर और आएगा बॉन्ड ऑर्डर 2, तो सेकंड, फिर बॉन्ड ऑर्डर 3, तो थर्ड। तो आंसर है थर्ड। नेक्स्ट, चलो यहां पर देखो जरा, पूछा गया है the enolic form of acetone. Last question, the enolic form of acetone contain कितने सिग्मा, कितने पाई, कितने लोन पेयर। तो एक बात समझ लो, चाहे वो कीटो फॉर्म हो या इनॉल फॉर्म हो, जितने number of sigma bond, lone pair और पाई बॉन्ड होंगे इनॉल कीटो फॉर्म में उतने ही क्या होंगे, इनॉल फॉर्म में भी होंगे। तो हम लोग चाहे कीटो फॉर्म से निकालें चाहे इनॉल फॉर्म से। देखो जरा keto C H three C O C H three, ये है कीटो, एसीटोन का कीटो फॉर्म। अब हमने बनाया इनॉल फॉर्म, तो बताओ क्या ये डबल सिंगल में, सिंगल डबल में, और ये हाइड्रोजन यहाँ पर, तो ये हो जाएगा C H two double bond C single bond O H और ये सी एच थ्री। चलो यहाँ पर सिग्मा देखो जरा कितने हैं, सिग्मा 3 4 5 6 और 3 9, 9 सिग्मा। पाई कितने हैं? 1, और लोन पेयर कितने होंगे यहाँ पर? 2। यहां पर बात करें सिग्मा 2 1 3 4 5 6 3 9, तो सिग्मा कितने होंगे? 9, पाई कितने होंगे? 1, और लोन पेयर चलो बैक नहीं होगा, C H three C H two double bond C O H और ये सी एच थ्री, यही था इनॉल, इनॉल फॉर्म की एसीटोन का। तो बताओ सिग्मा कितने हो गए? 9, पाई कितने हो गए? 1, और यहाँ पर लोन पेयर अभी भी कितने हैं? 2, तो लोन पेयर कितने हो गए? 2। यानी कीटो फॉर्म में और इनॉल फॉर्म में दोनों में क्या होगा, सब नंबर सेम होंगे। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट 9 सिग्मा 1 पाई 2 लोन पेयर। क्लियर है? Thank you. चलिए अब नेक्स्ट आप लोगों का फिजिक्स स्टार्ट होगा, प्रिंस सर आ गए हैं।